हे वाटसब यूपल क्या हाल चाले आज किस वीडियो में आपको बताने वालों कि भारत एटियम वर्सेस इसपाइस मनी दोनों एप के कंपेरिजन करूँगा और आपका एक कंफूजन दूर कर दूँगा कि आपको किस कंपनी की आईडी लेनी चाहिए और किस कंपनी में आप कंपनी MCEA से रेजिस्टेड हे क्या नहीं और कंपनी का कस्टूमर सपोर्ट कैसा है और कंपनी में कितनी जादा सर्विस मिलने वाली जैसे कि A EPS मिल नहीं मिल रहे हैं। अधार pay की service Case deposit की service Money transfer की service IRCTC ट्रेंट ticket booking करने की service Flight ticket booking करने की service Pen Card apply करने की service मिल रहे हैं? Elect Manвой याइट बिल जमा करने की service Mobile recharge अधार pay आऊएक्रो ATM की service जैसे 순간 Micro ATM के माध्यम से भी आप पैसे निकाल सकते हैं जैसे किसी का ATM कार्ड है तो वाली service मिल रहे हैं नहीं मिल रहे है Loan की payment करने की service Dish TV recharge मैंने D2S recharge करने की service तो मैं आज आपको इन दोनों app में कितनी service मिलने वाली है पूरे detail में जान कर देने वालो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर देना क्योंकि यहाँ पर आपको जो भी वीडियो मिलते हैं वो की trustable company क्यों होती है तो चलिए वीडियो को start करते हैं बिना समय गवाय हुए है अब हम जान लेते हैं कि भारत ये अप company और spice money company की retailer या merchant ID लेने का कोई charge लगता है या नहीं तो दोने कंपनी की ID बिल्कुल free है कोई charge नहीं लगता है retailer ID लेने का तो अगर आप spice money या भारत ये अपकी ID लेना चाहते हो तो उन दोने वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा उन वीडियो को देख कि आप भारत येटियम और spice money की ID ले सकते हो अब हम जानेंगे कि customer के अधार card से पैसे निकालने पे कितना commission मिलता है भारत ATM app कंपनी में और spice money कंपनी में इसमें commission के तीन slave बना रखे हैं माने कि slave A, slave B, slave C माने कि तीनो slave हैं इनमे commission कितना मिलता है कि अपको यहाँ पर दिख रहा होगा तो इतना commission मिलता है भारत ATM app कंपनी में और spice money कंपनी में तो सबसे पहले जानते हैं भारत ATM app कंपनी में अपने wallet के पैसे जैसे कि 100 रुपे से लेके एक लाग तक ट्रांसपर करोगे तो 5 रुपे चार्ज करणेगा और spice money कंपनी में अगर आप 100 रुपे से लेके 25,000 तक ट्रांसपर करते हैं तो 5 रुपे चार्ज करणेगा wallet के पैसे को अपने account में move करने का और 25,000 एक रुपे से लेके 2 लाग तक अपने account में ट्रांसपर करोगे तो उस पर चार्ज करणेगा 10 रुपे का अब हम जानेंगे कि domestic money ट्रांसपर करने पे कितना चार्ज करता है भारत एटी में आपके ID में और spice money की ID में तो सबसे पहले जानते हैं भारत एटी में आपके ID से अगर आप भारत एटी में आपकी retailer ID से किसी customer के 10,000 रुपे ट्रांसपर करते हो तो उस पे आपके 100 रुपे चार्ज के रूप में कट जाएंगे और commission के रूप में 55 रुपे आपके वापिस आजाएंगे आपके commission wallet में ठीक है तो चार्ज कितना कटा 45 रुपे चार्ज कर गए और 55 रुपे commission के रूप में वापस आगे अगर आप spice money से 10,000 रुपे किसी customer के account में ट्रांसपर करते हो तो 100 रुपे चार्ज के रूप में कट जाएंगे और उसमें से 55 रुपे वापिस आजाएंगे तो चार्ज के रुप में कितने कटे 45 रुपे कटे क्योंकि 55 रुपे मारे वापिस आगे तो सेम मनी ट्रांसपर चार्जिस हैं भाराए 30 में अप में और spice money कमपनी में अब हम बात करेंगे कमपनी के customer supports की अगर आप किसी भी कमपनी की ID लेना चाहते हो तो सबसे पहले दगो कि उस कमपनी का customer support बढ़िया है या नहीं क्योंकि अगर आपने उस company की ID ले ली और उससे अधार काट से पैसे निकाले या money transfer करा या बिजली का बिल जमा करा और जिसे money transfer करते बक्त आपकी कोई transaction failed होगी और wallet से पैसा कट गया अगर company के customer care के number पे call कर रहे हो इमेल कर रहे हो पर कोई reply ही नहीं दे रहा आपका कोई जवाब ही नहीं दे रहा और call पिक ही नहीं कर रहा और आपके पैसे जो फस चुके है और उसका कोई समाधन नहीं हो रहा अगर company का customer care service बढ़िया होगी और आपकी कोई transaction फस जाती है तो वो उस problem को sort out करा देंगे तो इसके लिए हम बात करने वाले सबसे पहले भारत ATM app company के customer support के तो भारत ATM के customer support में आपको भारत ATM app की email ID मिल जागी और contact नमर मिल जागा अब मुझे से पूछ जो कि customer support कैसा है भारत ATM app का तो मैं कहूंगा कि यह कोल नहीं उठाते हैं पहले तो यह बात है कि भारत ATM वाले कोल नहीं उठाते हैं मेरे तो कोई transaction नहीं फसी है कभी फसी वी थी तो पर मेरा कोल उठा लेते हैं क्योंकि मेरा क्यों उठाएंगे पर या पर यह होता है कि सेवन डे के अंदर एटमेटिक यह प्रोलम सोट आउट हो जाती है अगर कोई transaction फेल भी होती है तो एटमेटिक ही पर यह कस्टूमर सपोर्ट सोड़ा में बताऊंगा अगर आप कहना चाओगे कि भारत ATM को कस्टूमर सपोर्ट के लिए 5 में से कितना देना और इनकी सर्विस भी बहुत बढ़िया है और transaction फेल होती नहीं है अगर हो भी जाये तो कस्टूमर सपोर्ट बहुत बढ़िया है अगर आप कहना अगर आप चाहते हो कि मैं स्पाइस मनी के कस्टूमर सपोर्ट को कितने नमर दूँ मैं इने 5 में से 5 नमर दूँगा इस पाइस मनी कंपनी EPFO में रेजिस्टरड है अगर कोई कंपनी EPFO में रेजिस्टरड है तो एक जनल कंपनी वे ट्रस्ट कंपनी है आप उस कंपनी की ID ले सकते हो अब हम जाने देए EPFO होता क्या है EPFO को कहते है Employee Provident Fund Organization यह गोवर्मेंट संदता है जहां पर Employee का PF जमा होता है इससे पता पढ़था कि किस कंपनी में कितने बंदे काम करें जैसा कि मैंने कपनी का EPFO चेक्क तो उससे पता पढ़ए कि कंपनी में current time में 63 Перша guy 63 लोग काम कर रहे हैं जो कि हमें service प्रोवाइड करते हैं इसपास्मने में इस euro होती है às almost 000 मनी कंपनी EPFO में रेजिस्टेड है पर भारत एटेट कंपनी EPFO में रेजिस्टेड नहीं है अब हम जान लेते हैं कि भारत ATMF कंपनी और स्पाइस मनी कंपनी MCA में रेजिस्टेड है या नहीं और MCA क्या होता है मनी कंपनी का MCA में रेजिस्टेड कराना बहुत ही जरूर हता है तो इस पाइस मनी कंपनी का MCA में रेजिस्टेड हो चुका है जो कि सन 2000 में हुआ था और अभी तक भारत ATMF कंपनी का MCA में रेजिस्टेड नहीं हुआ है तो यह कंपनी बहुत ही ट्रस्टिड है स्पाइस मनी कंपनी क्योंकि इसका MCA में भी रेजिस्टेड है अब हम जान लेते हैं कि समय जादा डाउनलोड किस एप को क्या गया है स्पाइस मनी एप को 10 लाख बार डाउनलोड क्या गया है प्ले स्टोर पे और भारत ATMF को प्ले स्टोर पे 1 लाख बार डाउनलोड कर चुके हैं अभी तक तो समय जादो जो downloading rating है वो है Spice Money App कि अब हम देख लेते हैं भारत ATM App Company में क्या-kia 서비ซ मिलने वाली है Spice Money Company में क्या-kia service मिलने वाली है तो चलिए देख लेते हैं अब हम जान लेते हैं कि स्पैस Money App में क्या-kia service मिलने वाली है और आप Spice Money App को desktop और laptop में भी login कर सकते हैं, तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या-क्या service मिलने मली है, जो पहली service मिलेगी mobile recharge की दूसरी service spice मनी do some dmt , इदर से आप money transfer कर सकते हो, spice लिपाइस लिए Lumetome , Place एईपेस विट्रोल अधार कार्ट के मादिम से पैसे निकल सकते हो एईपेस मिनी स्टेट्मेंट माने कि अधार कार्ट के मादिम से किसी बैंक की मिनी स्टेट्मेंट निकल सकते हो केस कलक्षन कर सकते हो और यहाँ पर है भीम अधार पे, माने कि अधार पे के माधिम से भी पैसे निकाल सकते हो LIC payment, LIC की payment कर सकते हो थोड़ा सा और स्क्रोल नीचे करते हैं यहाँ पर और सर्विस में मिल जाएगी IRCTC, railway ticket booking करने की सर्विस, hotel booking करने की सर्विस, flight ticket booking करने की सर्विस यहाँ पर आपको पैन काड़ाई करने की सर्विस मिल जाएगी और electricity bill payment करने की सर्विस, mobile post पर recharge करने की सर्विस और dish TV recharge करने की सर्विस और guest booking की सर्विस, water bill, land line, bed bond, book a cylinder तो यहाँ पर fast take की सर्विस भी जो मिल जाएगी आपको इस पर commission भी मिलेगा और यहाँ पर loan payment पर भी commission मिलेगा insurance की सर्विस मिल जाएगी तो इस placement app में आपको बहुत सारी सर्विस मिल जाएगी अब हम जानेंगे कि हमें भारत ATM app में क्या-क्या सर्विस मिलने वाली है तो भारत ATM app में जो पहले सर्विस मिलने वाली है money transfer की मिलने वाली है दूसरी get settlement wallet के पैसे का अपने account में transfer कर सकते हो check balance अधार card के मादियम से balance check कर सकते हो bill payment की service यह अभी coming सुने अभी आई निये cash deposit ICI bank के cash deposit कर सकते हो अधार pay की service यहाँ से अधार pay के मादियम से आप पैसा निकाल सकते हो case withdrawal कर सकते हो अधार pay के मादियम से और qr code qr code के मादियम से पैसा पे कर सकते हो open rd account की service coming सुने और भारत ATM app में इतनी आपको service मिलती है I hope आपको यह वीडियो पसंद आगी वीडियो पसंद आगी तो वीडियो के लाइक कर दीजिए चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियो से related कुछ भी doubts लगे तो आप मुझे direct call कर सकते हो instagram पे message कर सकते हो और आपको वीडियो का कौनसा पार्ट अच्छा लगा comment करके बताए और कौनसी company अच्छी है आपकी राय से तो comment जरूर कीजिए कि भारत एट में आप company बढ़िया तो भारत एट में आपके बारे में comment कीजिए अगर आपके spice money अच्छे लेगते हो तो spice money के बारे में comment कीजिए तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में take care bye bye